यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Pathsala में दोस्तों स्वागत करता हूँ। दोस्तों CRPF Paramedical के अंदर जो आपकी सात सौ नवासी यानी कि सात सौ नवासी पोस्ट इसके अंदर निकली थी, उसके दोस्तों पीएसटी सभी के समाप्त हो चुके हैं। और अब की बार कंपटीशन आपको इस बात से ही पता लग जाता है कि जो आपके कितने कैंडिडेट के जो हैं इनके अंदर जो हैं आपके एडमिट कार्ड जारी किए गए थे, कितनी ज़्यादा मात्रा के अंदर, यानी कि जो सफाई कर्मचारी को कांस्टेबल रैंक है उनमें तो बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इसके अंदर कंपटीशन है। और मेरे हिसाब से अगर अब से वो स्टार्ट करेंगे तैयारी करना एग्ज़ाम की, रिटन एग्ज़ाम की अच्छे से, तब जाके उनका सिलेक्शन लास्ट लिस्ट के अंदर होगा। यानी कि जो सबसे पहला आपका स्टेज यही है कि रिटन एग्ज़ाम के अंदर आप अच्छे से नंबर लाएँ और फिर आप जो है ट्रेड टेस्ट की उसमें तैयारी करें। रिटन एग्ज़ाम का मैंने आपको बता दिया था किस प्रकार से आएगा, सौ नंबर का आपका क्वेश्चन रहेगा, दो घंटे के लिए होगा, कोई इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं। पचास आपका ट्रेड से रिलेटेड आएगा, जो भी ट्रेड आपने भर रखी है पचास क्वेश्चन आपके ट्रेड से रिलेटेड आएंगे। बाकी आपके पचास क्वेश्चन जो आपके जीके, मैथ, रीजनिंग और हिंदी से दोस्तों उसके अंदर पूछे जाएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका पूरा का पूरा वहाँ पे पेपर होगा। अब बात आती है दोस्तों कि रिटन एग्ज़ाम इसका कब हो जाएगा, क्योंकि तैयारी आपको स्टार्ट करनी है, यानी कि आपको ये पता होना चाहिए कि कब तक इसका रिटन एग्ज़ाम दोस्तों हो जाएगा। तो इसका रिटन एग्ज़ाम या तो अप्रैल के जो लास्ट वीक में होगा या फिर आपका मई के फर्स्ट वीक में आपका सौ परसेंट दोस्तों इसके अंदर आपका रिटन एग्ज़ाम हो जाएगा। अब बात आती कि बहुत सारे कैंडिडेट ये पूछते हैं कि सर पिछली बार जो है कट ऑफ कितना रहा था। कोई भी भर्ती की आप तैयारी करते हैं तो पिछली बार उसकी कट ऑफ को ना देख करके तैयारी कीजिए, क्योंकि पिछली बार इसकी जो भर्ती थी वो दो हज़ार पंद्रह के अंदर आई थी आपकी, और अब भर्ती दोस्तों पाँच साल के गैप के बाद में दो हज़ार बीस के अंदर आई है। तो आप ये सोचते हैं कि पिछली बार तो कम ही कैंडिडेट ने अप्लाई किया था, लेकिन अब की बार कितनी ज़्यादा मात्रा के अंदर कैंडिडेट अप्लाई किया है। और गवर्नमेंट जॉब की आपको पता है कि कितनी महामारी चल रही है, बेरोज़गारी बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है। तो पिछली भर्ती के कट ऑफ ना जाते हुए मैं चाहे कोई भी कैंडिडेट हो, किसी भी कैटेगरी से हो, मैं ये चाहता हूँ कि आप अस्सी प्लस नंबर की आप तैयारी करके चलिए, तब जाके आपके सेवेंटी, सेवेंटी फाइव और एटी के बीच में नंबर आए, तब आपका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। तो कोई भी रिलैक्स मोड में ना होएं, क्योंकि आपको पता है कि जो पीएसटी इतना कुछ था नहीं, पीएसटी के अंदर कोई भी कैंडिडेट उसके अंदर निकला नहीं, आपका जिनकी हाइट कम थी वही कैंडिडेट निकले हैं, चेस्ट में भी बहुत ही कम कैंडिडेट निकले हैं। तो अब आपके कैंडिडेट कहाँ पे छटेंगे, कहाँ पे निकलेंगे, आपके रिटन एग्जाम में निकलेंगे या फिर आपका ट्रेड टेस्ट के अंदर निकलेंगे। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अगर आपने रिटन एग्जाम में अच्छे से तैयारी नहीं की, साठ नंबर लिए, सत्तर नंबर लिए आप एग्ज़ाम के अंदर, और फिर आपने ट्रेड टेस्ट की अच्छे से तैयारी की, ट्रेड टेस्ट भी आपका क्लियर होगा, लेकिन फाइनल सिलेक्शन आपका इसके अंदर दोस्तों नहीं होगा। और फिर जाके आपको पछतावा हो जाएगा कि काश मैंने रिटन एग्जाम का अच्छे से तैयारी कर ली होती तो मेरा इसके अंदर सिलेक्शन हो जाता।
पिछली भर्ती के अंदर कट ऑफ कितना गया था, कितनी उसके अंदर पोस्ट थी, मैं सभी को इसके अंदर बता देता हूँ। और मैं स्पेशल बैच जो है इसके अंदर तैयारी आपकी करवा रहा हूँ स्पेशल बैच के लिए। और जो भी कैंडिडेट स्पेशल बैच की तैयारी करना चाहता है वो ये मेरा इस बैच में यहाँ पे जो मेरा मोबाइल नंबर दिया गया है, यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो मेरा मोबाइल नंबर दिया गया है eight one six eight nine six nine six four six वाला, इसके ऊपर आप केवल व्हाट्सअप मैसेज करिए, कॉल पर नहीं लगेगा नंबर, ये व्हाट्सअप पर लगेगा। वहाँ पे मैसेज कीजिए। स्पेशल बैच है CRPF के लिए आपका, वहाँ पे ज्वाइन कीजिए। पेड बैच है, फीस आपको देनी पड़ेगी, फीस आपको बता दी जाएगी किस प्रकार से आपको पेड करनी है। रेगुलर आपकी क्लासेज होती हैं, प्रैक्टिस सेट उसके ऊपर होते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कितनी पोस्ट इसके अंदर थी दोस्तों। ये वाली इसके अंदर जो है 2016 के अंदर इसकी लास्ट डेट थी फॉर्म की, लेकिन ये निकले कब थे, 2015 के अंदर ही निकले थे। वो PARAMEDICAL STAFF की वैकेंसी थी। टोटल जो वैकेंसी इसके अंदर थी एक सौ बयासी दोस्तों इसके अंदर जो है वैकेंसी थी। जो आपके स्टाफ नर्स के हैं वो आपके 22 वैकेंसी, रेडियो, रेडियोग्राफर की 6 थी, फार्मिस्ट की चौवन थी आपकी, डेंटल टेक्नीशियन एक्सरे, तो इस प्रकार से दोस्तों इसके अंदर जो आपकी वो थी पोस्ट थी। और वार्ड बॉय की की बार पोस्ट नहीं है, लेकिन पिछली बार वाई बोर्ड वार्ड बॉय और गर्ल दोनों की इसके अंदर पोस्ट थी। मसालची की आपकी, कुक की और एसके की। आप ये सोचते हैं कि पिछली बार कितनी जो है कम वैकेंसी थी, 22 वैकेंसी कुक के अंदर थी आपकी, एसके के अंदर 20 वैकेंसी थी। इस प्रकार से आपका था। वॉशरमैन की आपकी एट जो है 8 वैकेंसी थी। तो, तो टोटल इसके अंदर जो पोस्ट थी वो एक सौ बयासी थी। लेकिन अब की बार इतनी पोस्ट क्यों आई है, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना का काम चल रहा है, इसके कारण जो PARAMEDICAL STAFF है, जितना भी आपका हेल्थ स्टाफ है, उसकी कमी हो जाती है, उसको पूरा करने के लिए इतनी ज़्यादा मात्रा के अंदर पहली बार ये भर्ती जो है निकली है। यानी कि ये मौका आपका दोबारा से नहीं आएगा कि जो भी कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि मेरी तो 22 साल एज है, 23 साल एज है, दोबारा से निकले, तो आपको खुद सोच सकते हैं कि 5 साल के गैप के बाद ये भर्ती निकली। 2015 में भर्ती निकली थी, 2015 के बाद में 2020 के अंदर भर्ती निकली आप जा, तब जाके 2021 में ये पूरा साल चला जाएगा आपका इस भर्ती को कंप्लीट होते हुए। तो इतना टाइम दोस्तों इसके अंदर लग रहा। मैं आपको बता देता हूँ कि जो कट ऑफ इसे इसके अंदर कितना गया था, जो पुरानी भर्ती थी जो मैंने आपको बताया। तो ये देखिए दोस्तों इसके अंदर क्या है, ये फाइनल मेरिट लिस्ट है, जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं इसके अंदर अपलोडिंग ऑन वेबसाइट पे यहाँ पे दे रखा है। ये कैटेगरी है जनरल के लिए, यहाँ पे देख रहे होंगे आप, इसके अंदर staff name of the post staff nurse के लिए है। तो ये प्रीति बालियान है यहाँ पे, फादर नेम और पूरा का पूरा जितने भी कैंडिडेट है जो एसआई जो स्टाफ नर्स से यहाँ पे हुए थे। तो उसके बाद में जितने भी कैंडिडेट हैं ओबीसी से हैं, चाहे आपके जो हैं एससी से एसटी से हैं, तो पूरा का पूरा इसने दे रखा है। रेडियोग्राफर की आपकी पोस्ट है, एएसआई फार्मिस्ट की है, तो जितनी भी पोस्ट थी यहाँ पे पूरी जो फाइनल सिलेक्शन हुआ था, जितने भी कैंडिडेट को ज्वाइनिंग भेजा गया था, तो पूरा लास्ट का डाटा आपका यहाँ पे दिया गया है। X-ray head constable, constable ward जो है बॉय गर्ल जितने भी कैंडिडेट थे यहाँ पे, तो उनका सभी का जो दे रखा है। लास्ट पे यहाँ पे कुक के, कुक और आपके जो हैं सफ़ाई कर्मचारी एस के वाले जितने भी कैंडिडेट हैं, यहाँ पे दे रखी उनकी। तो जो लास्ट में है यहाँ पे आप देख लीजिए, ये यहाँ पे D I G G O B जो भी हैं C R P F Navi Mumbai से जो है लास्ट ये आपकी अपलोड हुआ था ये। तो इसके अंदर कोई भी कट ऑफ़ नहीं बताया गया कि कितने कट ऑफ़ के ऊपर कितने वाले का इसके अंदर सिलेक्शन हुआ था। लेकिन जो कैंडिडेट इसके अंदर रह गए थे, मैंने उनसे पूछा कि कितने हैं, तो जो आपके सफ़ाई कर्मचारी कुक वगैरह की हैं, वार्ड बॉय की हैं, इतनी कम मात्रा में वैकेंसी थी, फिर भी जो इनकी लिस्ट है वो दोस्तों 75 के आसपास इनकी जो है गई, यानी कि जनरल की तो उससे भी ज़्यादा गई है 75 और एस सी एस टी के अंदर 70 के आसपास इसके अंदर सिलेक्शन दोस्तों उसके अंदर हुआ है। जबकि पिछली बार बहुत ही कम मात्रा के अंदर फॉर्म ये भरे गए थे, लेकिन अब की बार आपको पता है कि कितने लार्ज स्केल के अंदर इन फॉर्म को भरा गया है, कितनी ज़्यादा मात्रा के अंदर ये फॉर्म भरे गए हैं, कितने कैंडिडेट को बुलाया गया है। तो इसी प्रकार से आप देख सकते हैं। मेरे हिसाब से जो सफाई कर्मचारी कुक के अंदर ढाई तीन लाख कैंडिडेट हैं, वैकेंसी आपकी कितनी है उसके अंदर, तो अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं। आप अपने किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं अपनी, तो आँख नाक दोनों कानों को खुला रखिए ताकि उसको पता चल जा, पता लग सके कि आपका जो है इसके अंदर भर्ती के अंदर कंपटीशन कितना है। किसी की बातों में ना आए कि आप कंपटीशन बहुत ही कम है, अगर आप पैंसठ से सत्तर ले आते तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये बातें आपको एक समय के लिए ज़रूर आपको अच्छी लग सकती हैं, लेकिन जब आप रह जाएंगे फाइनल स्टेज में तब आपको बहुत ही उसके ऊपर दुख होगा कि काश मैं उस टाइम के ऊपर अपनी जो है स्ट्रेटजी एग्ज़ाम रिटन एग्ज़ाम के लिए अच्छी कर लेता और मेरा सिलेक्शन हो जाता। क्योंकि मौके बार बार मौके नहीं मिलते हैं, हर साल भर्ती इसकी नहीं आती है। तो अच्छे से तैयारी कीजिए और पिछली बार की कट ऑफ को ना देते हुए आप नए सिरे से स्टार्ट कीजिए। और मैंने आपको बताया कि हम प्रैक्टिस सेट जो है इसके हम ला रहे हैं, आपके प्रैक्टिस सेट इसके करवा रहे हैं, प्रैक्टिस सेट इसके अंदर हम करवा रहे हैं। तो ये मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके ऊपर मुझे व्हाट्सएप मैसेज कीजिए और आप वो बैच ज्वाइन कीजिए। पेड बैच है, क्लासेस आपकी हो रही हैं, प्रैक्टिस सेट आपके करवाए जा रहे हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। मैंने स्पेशल ये इसके लिए बना, जो कैंडिडेट पूछ रहे थे कि पिछली बार कट ऑफ कितना गया था, किस प्रकार से गया था, कितने कैंडिडेट को बुलाया गया था, तो मेरे हिसाब से आप उस चीज़ को ना देख करके अपने रिटन एग्ज़ाम की जो है तैयारी के अंदर आप जो है दोस्तों यहाँ पे जुड़ जाइए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों, सभी को राम राम। और जितने भी कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जो नया स्टूडेंट है, कैंडिडेट है, और शेयर ज़रूर करें और वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर।